काफी सारी भर भर के अपडेट्स है आज mutual funds के मामले में। नवरात्रा है और आज तो नौमी है, लेकिन mutual funds के अपडेट काफी ज्यादा है और नवरात्रा की शुभकामनाएं सभी लोगों को। कल दशहरा है तो एडवांस में दशहरा की शुभकामनाएं। चलिए, सबसे पहला तो एक निपॉन की तरफ से अपडेट है। निपॉन का एक विजन फंड है और एक निपॉन का ग्रोथ फंड है। इन दोनों ने मार्केट के अंदर में 29 इयर्स कंप्लीट कर लिए हैं mutual fund इंडस्ट्री में, 29 साल हो चुके हैं। और दस हजार रुपए की एसआईपी अगर निपॉन के विजन फंड में की हुई होती, इसकी स्टार्टिंग से स्टार्ट की होती, तो ये जो 29 इयर्स कंप्लीट हुए हैं वो निपॉन विजन फंड ने दस हजार रुपए की एसआईपी को 11.20 करोड़ बना दिया है। और निपॉन ग्रोथ फंड ने दस हजार की एसआईपी को 26.90 करोड़ बना दिया है। तो दो फंड 29 करोड़ 29 इयर्स कंप्लीट किए, एक ने 11 करोड़ बना दिया और एक ने 26 करोड़ 27 करोड़ बना दिया। तो ये बहुत अच्छी बात है, इससे हमें और मोटिवेशन मिलता है इन्वेस्ट करने का। मुझे तो मिलता है, आप लोगों को मिलता है या नहीं कमेंट में जरूर बताना। चलिए, दूसरी अपडेट हमारे पास आती है मोतीलाल की तरफ से। मोतीलाल ओसवाल ने सेबी के पास तीन mutual fund स्कीम के लिए फाइल किया है डॉक्यूमेंट्स। इसमें सबसे पहला एक multi factor fund of fund हो जाता है, मतलब ये जो फंड होगा वो इन्वेस्ट करेगा, जो ये स्ट्रेटजी वाली इंडाइसेस होती हैं, फैक्टर बेस्ड इंडाइसेस होती हैं, उनके जो mutual funds हैं और etf है उनके अंदर ये फंड ऑफ फंड इन्वेस्ट करेगा। नाम से ही पता है आपको, फंड ऑफ फंड मतलब funds का फंड। तो पहला तो ये स्कीम हो जाता है और मुझे नहीं लगता इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है। जब हम डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हैं फैक्टर बेस्ड इंडाइसेस में और चूज करके कौन सा अच्छा है, कोई किसका परफॉर्मेंस, पास्ट परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, वो देख के जब इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो फंड ऑफ फंड में क्यों इन्वेस्ट करना। दूसरा, इनोवेशन अपॉर्चुनिटीज फंड, मतलब ये जो फंड है वो ऐसी कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट करेंगी जो कंपनी कोई इनोवेटिव काम कर रही है, कोई इनोवेटिव सेक्टर में काम कर रही है, ऐसी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने की कोशिश करेगी। जनरली देखा जाता है ऐसे फंड कुछ खासा परफॉर्म कर नहीं पाते हैं। तो ये दो फंड हो गया। अभी सभी के पास पेपर फाइल हुए तो लगभग हफ्ते दिन में इसके एनएफओज आ जाएंगे। तीसरा फंड है यहाँ पे build India fund Motilal Oswal का, जो कि एक इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर थीम पे बेस्ड फंड है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स होंगे उनके अंदर ये कंपनी इन्वेस्ट करेगी। तो ये थीमेटिक फंड हो जाता है, तो टोटली आप पे डिपेंडेंट है कि आपकी एनालिसिस में कौन सा सेक्टर, कौन सा थीम आपको लगता है आगे कैसा कर सकता है, जिसमें इंफ्रा एक बढ़िया थीम है। तो ये मोतीलाल की तरफ से अपडेट हो गई थी। इसके बाद हमारे पास आ जाता है एडलवाइस की तरफ से update. Edelweiss asset management company ने एक एनएफओ लॉन्च किया है, जो कि आई थिंक आज से ही, आज हो गया होगा लॉन्च, या तो मंडे से हो जाएगा, आई थिंक आज ही हुआ है।
एडलवाइस का Nifty 500 multi cap momentum quality 50 index fund, बहुत बड़ा नाम है। Index fund भी लॉन्च है और etf भी लॉन्च है, मतलब निफ्टी 500 पे बेस्ट है और इसके अंदर multi cap type of strategy use की जाएगी, इसके साथ साथ मोमेंटम स्ट्रेटजी भी यूज की जाएगी और टोटल 50 स्टॉक्स के अंदर investment जाएगा। इसका डेटा हम देख सकते हैं, ये जरूर अच्छी चीज है कि इस इंडेक्स का हम डेटा देख सकते हैं पिछले 2005 से। तो 2005 से और अभी तक की अगर हम बात करते हैं तो इस फंड का जो रिटर्न रहा है वो रहा है टोटल 23.6% का, तो लगभग 23% का रिटर्न है जो कि अच्छा है। लेकिन जो निफ्टी मिड कैप 150 मोमेंटम है या फिर निफ्टी 500 मोमेंटम सिंपल स्ट्रेटजी वाले जो funds हैं उनका रिटर्न ऑलमोस्ट 25% प्लस का है। तो जब मोमेंटम स्ट्रेटजी में ही इन्वेस्ट करना है, निफ्टी 500 में ही इन्वेस्ट करना है, तो निफ्टी 500 मोमेंटम 50 जो फंड है वो इस फंड से ज्यादा बेहतर फील होता है। उसने पास्ट के 20 सालों में ज्यादा बेहतर रिटर्न इन्वेस्टर्स को निकाल के दिया है। इस इंडेक्स का पिछले 5 साल का 31% का रिटर्न है, पिछले एक साल का 61% का, ईयर टू डेट में इस साल 31% का रिटर्न इसने बना के दिया है। 23 की पीई पे है फंड और 1.39 का डिविडेंड यील्ड है, तो टोटल रिटर्न लगभग 23.60% के है। इस फंड के मुकाबले में जो निफ्टी 500 मोमेंटम 50 फंड है वो ज्यादा बेहतर उसने पास्ट में रिटर्न बना के दिए हैं 20 सालों में। Even Nifty mid cap 150 momentum 50 जो फंड है उसने भी बेहतर रिटर्न निकाल के दिए हैं पिछले 20 सालों में इस फंड से। निफ्टी 200 मोमेंटम 30 फंड जो है उसका रिटर्न इस फंड के रिटर्न के बराबर रहा है, तो उसमें इन्वेस्ट करो या इसमें इन्वेस्ट करो एक जैसा रिटर्न रहा है। नेक्स्ट अपडेट हमारे पास आ रही है गूगल पे की तरफ से, और जल्द ही अब आपको गूगल पे पे mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे फोन पे, पेटीएम वगैरह सब जगह मिलते हैं, तो गूगल पे पे भी मिलेगा। तो ये थोड़ा सा न्यूज निकल के आया है और यहाँ पे जो गूगल पे है वो कंसीडर कर रही है कि हम मतलब डिस्ट्रीब्यूटरशिप जैसा जो सिस्टम होता है उस तरफ से जाए जहाँ पे कमीशन डायरेक्ट मिलता है, या फिर हम एग्जीक्यूशन ओनली प्लेटफॉर्म में जो टीयर वन वाला रहता है, प्लेटफॉर्म वन वाला रहता है, उसके तरफ से जाए जहाँ पे हम एएमसी की तरफ से चार्ज लेते हैं। तो ये चक्कर में ये लोग पड़े हुए हैं कि हम ऑफर डायरेक्ट फंड करेंगे और जो एएमसी है उससे चार्ज ले लें, जो कि एक तरीका होता है, और दूसरा तरीका होता है कि हम डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन करें, रेगुलर फंड बेचे और उसमें हमें कमीशन मिल जाएगा। तो ज़्यादा उम्मीद है कि ये एग्जीक्यूशन ओनली प्लेटफॉर्म में जाएंगे जहां पे जो एएमसी की तरफ से चार्जेस ली जाती हैं। तो अब जल्द ही गूगल पे के ऊपर भी mutual fund का, और बढ़िया है, जितना ज़्यादा प्लेटफॉर्म होगा, भरोसेमंद प्लेटफॉर्म होगा, उतना बढ़िया है इन्वेस्टर और इन्वेस्ट कर पाएंगे इजीली।
यहाँ पे इसके बाद जियो पेमेंट बैंक की तरफ से भी यही अपडेट है कि जियो पेमेंट बैंक को डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिल चुकी है mutual fund की और इन्होंने execution only platform type one की तरफ से रजिस्ट्रेशन एमएफआई के साथ रजिस्ट्रेशन किया है। ये अब direct mutual fund plan sell करेंगे अपने कस्टमर्स को और एएमसी जो जिस भी mutual fund कंपनी का प्लान ये सेल करेंगे उस mutual fund कंपनी से ये चार्ज लेंगे, ट्रांजेक्शन चार्ज। जितनी ज्यादा ये सेल करेंगे उतना पैसा इनका बनेगा। पर ट्रांजेक्शन आई थिंक दो रुपए तक का मैक्सिमम ये चार्ज ले सकते हैं। अभी एक पॉपुलर प्लेटफॉर्म जो ईटी मनी है वो भी execution only platform type one ही है, वो भी जो डायरेक्ट mutual fund सेल करती है उसके आज जो खर्चा है वो एएमसी से निकालती है। तो आज के लिए इतने अपडेट्स थे और बाकी कोई क्वेश्चन वगैरह आपकी है या कुछ अगर मिस कर गया हूं मैं तो वो आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में, या आपकी क्या राय है इन सब चीजों पे उसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में जा बता सकते हो। कोई mutual fund के ऊपर डिटेल में जानकारी चाहिए तो वो भी चाहो तो पूछ सकते हैं। एक चीज जो निप्पॉन इंडिया mutual fund का जो विजन फंड है और ग्रोथ फंड है उसके रिटर्न्स मैंने आपको नहीं बताए, तो निप्पॉन इंडिया का जो विजन फंड है उसने रिटर्न्स दिए हैं 18.74% का सिंस इंसेप्शन रिटर्न है और पिछले 20 सालों का रिटर्न 16.29% का है। और जो निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड है उसका सिंस इंसेप्शन रिटर्न 23.13% का है और 21% का पिछले 20 सालों का रिटर्न है, तो काफी बढ़िया है।